नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, history की क्लास में हम लोग मुगल साम्राज्य पर चर्चा कर रहे थे और दोस्तों history की प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने अकबर के बारे में विस्तृत तरीके से जानकारी प्राप्त की थी और आज उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज का हमारा टॉपिक है जहाँगीर। दोस्तों, history की प्रीवियस क्लास में हमने आपको पढ़ाया था कि 16 अक्टूबर 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी को 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी को अकबर की मृत्यु हो जाने के बाद अकबर का उत्तराधिकारी जहाँगीर हुआ। तो दोस्तों, आज हम लोग जहाँगीर के बारे में विस्तृत तरीके से जानकारी प्राप्त करेंगे। और दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि इतिहास की दृष्टि से और हमारे सभी एग्जामों की दृष्टि से मुगल साम्राज्य बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो VDO के साथ अंत तक बने रहिएगा और VDO को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक जहाँगीर। दोस्तों, जहाँगीर के अगर टाइम पीरियड की बात करें तो इसका टाइम पीरियड 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक रहा। जहाँगीर का टाइम पीरियड दोस्तों कितना रहा? तो 1605 ईस्वी से प्रारंभ होकर 1627 ईस्वी तक। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं कि जहाँगीर का जन्म कब हुआ। तो जहाँगीर का जन्म दोस्तों 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में हुआ था। तो जहाँगीर का जन्म कब और कहाँ हुआ दोस्तों? तो 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती की कुटिया में हुआ था दोस्तों। और ये जहाँगीर का दोस्तों मुख्य प्रशिक्षक कौन था? तो जहाँगीर का मुख्य प्रशिक्षक अब्दुल रहीम खान ए खाना था दोस्तों। जहाँगीर का मुख्य प्रशिक्षक दोस्तों अब्दुल रहीम खान ए खाना था। और दोस्तों अब्दुल रहीम खान ए खाना के पिता का क्या नाम था? तो बैरम खां था, बैरम खां था। और ये दोस्तों बैरम खां कौन था? तो ये अकबर का संरक्षक था। तो दोस्तों बैरम खां अकबर का संरक्षक था और बैरम खां के पुत्र का नाम अब्दुल रहीम खान ए खाना था दोस्तों। और अब्दुल रहीम खान ए खाना ने दोस्तों बाबरनामा का फारसी अनुवाद तुजुक ए बाबरी नाम से किया है। दोस्तों बाबर की आत्मकथा बाबरनामा का फारसी में अनुवाद तुजुक ए बाबरी नाम से अब्दुल रहीम खान ए खाना ने किया। और दोस्तों ये अब्दुल रहीम खान ए खाना अकबर के दरबार का नवरत्न भी था। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं जहाँगीर के बचपन का नाम क्या था? तो दोस्तों जहाँगीर के बचपन का नाम सलीम था। जहाँगीर के बचपन का नाम सलीम था। और दोस्तों जहाँगीर के पिता का क्या नाम था? तो अकबर। जहाँगीर के पिता का नाम क्या था? तो अकबर। और जहाँगीर की माता का क्या नाम था दोस्तों? तो हरखा बाई। दोस्तों जहाँगीर की माता का क्या नाम था? तो हरखा बाई था। दोस्तों हरखाबाई के बारे में जब हम लोग अकबर के बारे में जानकारी कर रहे थे तब हमने आपको बताया था दोस्तों कि हरखाबाई दोस्तों आमेर के राजा भारमल की पुत्री थी। आमेर के राजा, आमेर के राजा भारमल की पुत्री हरखाबाई थी। और दोस्तों हरखाबाई को इतिहास में प्रसिद्ध किस नाम से मिली ये भी हमने आपको बताया था। तो मरियम उज्जमानी, मरियम उज्जमानी के नाम से हरखाबाई को इतिहास में प्रसिद्धि मिली। और ये दोस्तों हरखाबाई थी कौन? तो जहाँगीर की माता का नाम हरखाबाई था। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ। दोस्तों अभी हमने आपको बताया कि जहाँगीर के बचपन का नाम सलीम था, तो अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ और जो 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी को नूरुद्दीन मोहम्मद जहाँगीर बादशाही गाजी की उपाधि धारण कर गद्दी पर बैठा। तो दोस्तों अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ और दोस्तों ये सलीम 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी को अकबर की मृत्यु के बाद नूरुद्दीन मोहम्मद जहाँगीर बादशाही गाजी की उपाधि धारण करके गद्दी पर बैठा। उसके बाद दोस्तों पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में, पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में जहाँगीर की शादी मानबाई से होती है। दोस्तों पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में जहाँगीर की शादी मानबाई के साथ में होती है। और दोस्तों ये मानबाई कौन थी? तो भगवान दास की पुत्री, भगवान दास की पुत्री और मान सिंह की बहन। दोस्तों ये मान सिंह आप लोग जानते हैं कि अकबर की सेना का सेनापति मान सिंह था दोस्तों, और इसकी शादी, मानबाई की शादी किसके साथ हुई? तो जहाँगीर के साथ। और दोस्तों जहाँगीर और मानबाई का एक पुत्र हुआ, उसका क्या नाम था? तो खुसरो। दोस्तों इस नाम को याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि मानबाई और जहाँगीर से एक पुत्र हुआ, उसका नाम क्या था? तो खुसरो था। उसके बाद दोस्तों पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में, पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में जहाँगीर की शादी जगत गोसाई के साथ में हुई। दोस्तों पंद्रह सौ अट्ठासी ईस्वी में जहाँगीर की शादी जगत गोसाई के साथ में हुई। और दोस्तों ये जगत गोसाई कौन थी? तो मारवे, मारवाड़ के राजा उदय सिंह की पुत्री थी। जगत गोसाई मारवाड़ के राजा उदय सिंह की पुत्री थी। और ये दोस्तों जो मानबाई थी तो ये आमेर के राजा भगवान दास की पुत्री थी। आमेर, आमेर के राजा भगवान दास की पुत्री मानबाई थी और इसके दोस्तों ये मान सिंह की बहन थी। और ये मान सिंह अकबर के दर, अकबर की सेना का सेनापति था दोस्तों। और ये जगत गोसाई मारवाड़ के राजा उदय सिंह की पुत्री थी। और जगत गोसाई का अन्य नाम दोस्तों क्या था? तो जोधाबाई। दोस्तों जगत गोसाई का अन्य नाम जोधाबाई था। और दोस्तों जहाँगीर और जगत, जगत गोसाई से एक पुत्र हुआ, उसका नाम था खुर्रम। दोस्तों यही खुर्रम शाहजहाँ के नाम से विख्यात हुआ, यही खुर्रम शाहजहाँ के नाम से विख्यात हुआ। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों 1606 ईस्वी में, 1606 ईस्वी में खुसरो ने, ये दोस्तों खुसरो कौन है अभी हमने आपको बताया, मानबाई और जहाँगीर का पुत्र, मानबाई और जहाँगीर का पुत्र खुसरो। तो दोस्तों 1606 ईस्वी में खुसरो ने अपने पिता के खिलाफ विद्रोह कर दिया, जिसमें खुसरो की मदद सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव ने की। तो दोस्तों 1606 ईस्वी में खुसरो ने अपने पिता के खिलाफ विद्रोह कर दिया, जिसमें खुसरो की मदद किसने की? तो सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव के द्वारा इनकी मदद की गई। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं क्या हुआ। खुसरो और जहाँगीर की सेना के बीच, दोस्तों खुसरो और जहाँगीर की सेना के बीच जालंधर के निकट भैरावल नामक स्थान पर युद्ध हुआ दोस्तों, खुसरो और जहाँगीर की सेना के बीच, जिसमें दोस्तों जहाँगीर ने गुरु अर्जुन देव की हत्या करवा दी। दोस्तों ये सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव की जहाँगीर ने हत्या करवा दी तथा खुसरो को अंधा करके कैद में डाल दिया। तो दोस्तों खुसरो को अंधा करके कैद में डाल दिया किसने? तो जहाँगीर ने। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, 1608 ईस्वी में, 1608 ईस्वी में कैप्टन विलियम हॉकिंस जहाँगीर के दरबार में आया। 1608 ईस्वी में कैप्टन विलियम हॉकिंस जहाँगीर के दरबार में आया, जिसे ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रतिनिधि बनाकर भेजा गया था। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत से एग्जामों में पूछा गया है कि कैप्टन हॉकिंस किसके दरबार में आया था। तो दोस्तों जहाँगीर के दरबार में कैप्टन विलियम हॉकिंस आया और इसे ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रतिनिधि बनाकर भेजा गया था। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों, जहाँगीर के शासनकाल में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में लगाई। दोस्तों जहाँगीर के शासनकाल में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री सूरत में लगाई। दोस्तों ये याद रखना कि अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई, तो सूरत में लगाई। उसके बाद दोस्तों 1615 ईस्वी में sir Thomas Roe, Thomas Roe Jahangir के दरबार में आया। दोस्तों 1615 में सर टॉमस रो, ये दोस्तों नाम याद रखना क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आ जाता है कि दोस्तों कि सर टॉमस रो किसके दरबार में आया या कैप्टन हॉकिंस किसके दरबार में आया। तो दोस्तों ये दोनों जहाँगीर के दरबार में आए थे। दोस्तों ये दोनों जब आए थे उस समय ब्रिटेन के महाराज कौन थे? तो किंग जेम्स फर्स्ट थे। ब्रिटेन के महाराज किंग जेम्स फर्स्ट द्वारा ये दोनों भेजे गए थे, सर टॉमस रो और कैप्टन हॉकिंस। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं 1611 ईस्वी। दोस्तों 1611 ईस्वी में मेहरुन्निसा, मेहरुन्निसा की शादी किसके साथ होती है? तो जहाँगीर के साथ 1611 ईस्वी में मेहरुन्निसा की शादी होती है। लेकिन दोस्तों मेहरुन्निसा का पति अली कुली बेग होता है। अली कुली बेग मेहरुन्निसा का पति होता है। और मेहरुन्निसा का अभी दोस्तों ये कहानी हम आपको समझाएंगे कि 1611 में मेहरुन्निसा से जहाँगीर की शादी कैसे हुई और ये अली कुली बेग जो इसका हस्बैंड था दोस्तों या पति था मेहरुन्निसा का, इसका क्या हुआ। तो दोस्तों ये जो मेहरुन्निसा थी इसका वास्तविक नाम नूर जहाँ, मेहरुन्निसा का दोस्तों ये नूर जहाँ दोस्तों इसका वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था।
नूर जहाँ का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था। उसके बाद दोस्तों ये मेहरुन्निसा थी कौन? तो ईरान के निवासी मिर्जा गयास बेग की पुत्री नूर जहाँ का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था। तो दोस्तों ईरान के निवासी मिर्जा गयास बेग की पुत्री नूर जहाँ का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था। पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में दोस्तों पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में नूर जहाँ का विवाह अली कुली बेग के साथ संपन्न हुआ। दोस्तों बहुत ध्यान से देखना कि पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में नूर जहाँ का विवाह अली कुली बेग के साथ संपन्न हुआ। जहाँगीर ने एक शेर मारने के कारण अली कुली बेग को शेर अफगान की उपाधि दी। दोस्तों ये सभी नाम याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अगर आप एक भी नाम को मिस करते हैं तो आपकी समझ में नहीं आएगा दोस्तों। तो पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में नूर जहाँ का विवाह अली कुली बेग से संपन्न हुआ और जहाँगीर ने एक शेर मारने के कारण अली कुली बेग यानी दोस्तों नूर जहाँ के पति को शेर अफगान की उपाधि प्रदान की। उसके बाद दोस्तों आगे क्या हुआ, सोलह सौ सात ईस्वी में जहाँगीर ने मेहरुन्निसा के पति अली कुली बेग की हत्या करवा दी। सोलह सौ सात ईस्वी में जहाँगीर ने मेहरुन्निसा के पति अली कुली बेग की हत्या करवा दी। और दोस्तों मेहरुन्निसा के साथ शादी की कब, तो सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में। तो दोस्तों ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी ये स्टोरी कि जहाँगीर ने मेहरुन्निसा के साथ शादी कब की, तो सोलह सौ ग्यारह ईस्वी में। और मेहरुन्निसा दोस्तों ये नूर जहाँ, मेहरुन्निसा, नूर जहाँ का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, जहाँगीर ने मेहरुन्निसा को नूर जहाँ की उपाधि दी। तो दोस्तों जहाँगीर ने मेहरुन्निसा को नूर जहाँ की उपाधि दी और नूर जहाँ के सम्मान में जहाँगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए। दोस्तों नूर जहाँ के सम्मान में जहाँगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए और दोस्तों नूर जहाँ के पिता गियास बेग को शाही दीवान बनाया। दोस्तों जहाँगीर ने नूर जहाँ के पिता जो गियास बेग थे इन्हें शाही दीवान बनाया एवं इतमाद उद दौला की उपाधि दी। दोस्तों ये सभी नाम याद रखना, कौन सी उपाधि दी, तो इतमाद उद दौला की। नूर जहाँ के पिता गयास बेग को दोस्तों इतमाद उद दौला की उपाधि किसने दी, तो जहाँगीर ने दी। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, नूर जहाँ की माता का क्या नाम था, तो दोस्तों नूर जहाँ की माता का नाम असमत बेगम था। नूर जहाँ की माता का नाम असमत बेगम था और असमत बेगम जो दो, थी दोस्तों इन्हें गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोजी। असमत बेगम ने गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोजी। उसके बाद दोस्तों सोलह सौ सत्रह ईस्वी में अहमदनगर अभियान, सोलह सौ सत्रह ईस्वी का अहमदनगर अभियान। दोस्तों सोलह सौ सत्रह ईस्वी में जहाँगीर ने अपने पुत्र खुर्रम, दोस्तों आप लोग समझ रहे होंगे कि खुर्रम ये कौन, तो शाहजहाँ दोस्तों, शाहजहाँ का बचपन का नाम खुर्रम था। तो सोलह सौ सत्रह ईस्वी में जहाँगीर ने अपने पुत्र खुर्रम को अहमदनगर अभियान पर भेजा।
तो दोस्तों वहाँ क्या हुआ अहमदनगर अभियान पर? अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के विरुद्ध सफलता से खुश होकर जहाँगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि दी। तो दोस्तों खुर्रम को शाहजहां की उपाधि कैसे मिली? तो अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के विरुद्ध सफलता से खुश होकर जहाँगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि दी। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, 1622 ईस्वी में 1622 ईस्वी में कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया और शाह अब्बास ने इस पर अधिकार कर लिया। <coughs> तो दोस्तों 1622 ईस्वी में कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया और शाह अब्बास ने इस पर अधिकार कर लिया। उसके बाद दोस्तों 1626 ईस्वी में 1626 ईस्वी में नूर जहां बेगम ने इतमादुद्दौला का मकबरा बनवाया। तो इतमादुद्दौला का मकबरा दोस्तों किसने बनवाया? तो नूर जहां ने बनवाया। और कब बनवाया? तो 1626 ईस्वी में। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, अभी आपको बताते हैं ये क्वेश्चन कैसे एग्जाम में आता है दोस्तों। तो मुगल कालीन वास्तुकला के अंतर्गत निर्मित यह प्रथम ऐसी इमारत है जो पूर्ण रूप से बेदाग सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है। तो दोस्तों ये सीधा क्वेश्चन ऐसे आता है कि प्रथम ऐसी इमारत जो पूर्ण रूप से बेदाग संगमरमर से निर्मित है, तो ये दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इतमादुद्दौला का मकबरा। तो मुगल कालीन वास्तुकला के अंतर्गत निर्मित यह प्रथम, या दोस्तों कौन? तो इतमादुद्दौला का मकबरा ऐसी इमारत है जो पूर्ण रूप से बेदाग सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है और सर्वप्रथम इसी इमारत में पितरा दुरा नामक जड़ाऊ काम किया गया है। दोस्तों ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि पितरा दुरा नामक जड़ाऊ काम सर्वप्रथम किस इमारत में किया गया? तो इतमादुद्दौला के मकबरा में। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं लाडली बेगम। दोस्तों ये जो लाडली बेगम थी वो शेर अफगान एवं मेहरुन्निसा की पुत्री थी। तो दोस्तों ये लाडली बेगम, ये शेर अफगान कौन था? हमने आपको बताया दोस्तों कि शेर अफगान अली कुली बेग को शेर मारने के क्रम में जहाँगीर ने शेर अफगान की उपाधि दी। तो दोस्तों ये अली कुली बेग और ये मेहरुन्निसा दोस्तों, ये नूर जहाँ, तो अली कुली बेग और नूर जहाँ की जो पुत्री थी लाडली बेगम, इसकी शादी दोस्तों जहाँगीर के पुत्र शाह शहरयार के साथ में हुई। तो दोस्तों जहाँगीर लाडली बेगम शेर अफगान और मेहरुन्निसा की पुत्री थी और जिसकी शादी जहाँगीर के पुत्र शहरयार के साथ में हुई। जहाँगीर के दोस्तों पुत्र कितने थे? तो जहाँगीर के पांच पुत्र थे। दोस्तों जहाँगीर के पांच पुत्र थे, खुसरो, परवेज, खुर्रम, शहरयार और जहांदार। उसके बाद दोस्तों जहाँगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। दोस्तों जहाँगीर के काल को चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता है। और दोस्तों जब हम लोग अकबर के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे थे, तब दोस्तों हमने आपको बताया था कि अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल कहा जाता है। तो दोस्तों ये बात बहुत ध्यान रखना कि अकबर के अकबर के काल को क्या कहा जाता है, तो हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल। तो हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल अकबर का काल कहलाता है। और जहाँगीर का काल क्या कहलाता है, तो चित्रकला का स्वर्ण काल। तो दोस्तों चित्रकला का स्वर्ण काल जहाँगीर का काल और हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल तो अकबर का काल दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं 28 अक्टूबर 28 अक्टूबर 1627 ईस्वी को भीमवार भीमवार ये दोस्तों लाहौर में नामक स्थान पर जहाँगीर की मृत्यु हो गई। कब हुई? तो 28 अक्टूबर 1627 ईस्वी को। कहाँ हुई? तो भीमवार लाहौर में। और दोस्तों इसे शाहदरा लाहौर में रावी नदी के किनारे दफनाया गया। कहाँ दफनाया गया? तो शाहदरा में रावी नदी के किनारे। ये भी दोस्तों शाहदरा लाहौर में है और भीमवार भी लाहौर में है। तो दोस्तों भीमवार लाहौर में 28 अक्टूबर 1627 ईस्वी को जहाँगीर की मृत्यु हो गई और इसे शाहदरा लाहौर में रावी नदी के किनारे दफनाया गया। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं कि जहाँगीर के मकबरा का निर्माण नूर जहां ने लाहौर के शाहदरा नामक स्थान पर कराया। दोस्तों ये याद रखना कि जहाँगीर का मकबरा कहाँ है, तो लाहौर के शाहदरा में। क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि जहाँगीर का मकबरा कहाँ है, तो लाहौर के शाहदरा में। और दोस्तों कल की क्लास में हमने आपको बताया था कि अकबर का मकबरा कहाँ है, तो अकबर का मकबरा दोस्तों कहाँ है, तो हमने आपको बताया था कि आगरा के निकट सिकंदरा में, आगरा के निकट सिकंदरा में अकबर का मकबरा है। और जहाँगीर का मकबरा कहाँ है, तो लाहौर के शाहदरा नामक स्थान पर। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, जहाँगीर ने अपनी आत्मकथा तुर्की भाषा में लिखी है। दोस्तों जहाँगीर ने अपनी आत्मकथा तुर्की भाषा में लिखी और इसका नाम क्या था, किस नाम से दोस्तों इसने आप, अपनी आत्मकथा लिखी, तो तुजुक ए जहांगीरी या जहांगीर नामा, तुजुक ए जहांगीर जहांगीरी या जहांगीर नामा। लेकिन दोस्तों ये अपनी आत्मकथा लिख रहा था तभी इसकी मृत्यु हो गई, तो इसलिए इसे ये पूरा नहीं कर पाया। और इसको पूरा करने का श्रेय किसे जाता है, तो मौत बिंद खां को तुजुक ए जहांगीरी या जहांगीर नामा को पूरा करने का श्रेय जाता है। उसके बाद दोस्तों आगे देखते हैं, जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है। ये भी दोस्तों क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत ज़्यादा। तो जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है और यह जंजीर दोस्तों सोने की बनी थी, जो आगरा के किले के शाह बुर्ज एवं यमुना के तट पर स्थित पत्थर के खंभे से लगवाई हुई थी। दोस्तों जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है। और दोस्तों ये जंजीर सोने की बनी थी और ये जंजीर लगी कहाँ थी, तो आगरा के किले के शाह बुर्ज एवं यमुना तट पर पत्थर के खंभे से लगी हुई थी दोस्तों ये जंजीर। और दोस्तों जहांगीर की मृत्यु के बाद उसका उत्तराधिकारी शाहजहां हुआ। तो दोस्तों जहाँगीर की मृत्यु के बाद उसका उत्तराधिकारी खुर्रम या शाहजहां हुआ। तो दोस्तों अगली क्लास में शाहजहां के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। अगर दोस्तों आज की क्लास आपको अच्छी लगी है तो VDO को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।